harshad mehta, जिसका पूरा नाम हर्षद शांतिलाल मेहता था, अपने समय में शेयर मार्केट का एक ब्रोकर जिसने उन्नीस सौ बानवे में शेयर मार्केट में मैनिपुलेशन किया था। प्रारंभिक जीवन 29 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को पनेल मोटी, राजकोट, गुजरात में harshad mehta का जन्म एक छोटे से बिजनेसमैन परिवार में हुआ। harshad mehta का बचपन मुंबई के कांदीवली में गुजरा। उसके बाद उनका परिवार रायपुर के मौदहापारा गुरु नानक चौक में आके बस गया। रायपुर के होली क्रॉस बेरोन बाजार सेकेंडरी स्कूल से उन्होंने स्कूली पढ़ाई की। बारहवीं पास करने के बाद harshad mehta ने मुंबई के लाजपत राय कॉलेज से बीकॉम की पढ़ाई की। फिर अगले आठ साल तक छोटी-छोटी नौकरियां की। बीकॉम पास करने के बाद हर्षद ने पहली नौकरी New India Assurance Company Limited में बतौर सेल्स पर्सन की और उसी वक्त उनका इंटरेस्ट शेयर मार्केट की तरफ जागा और आर उसने नौकरी छोड़ हरिजीवन दास नेमी दास सिक्योरिटीज नाम की ब्रोकरेज फर्म में बतौर जॉबर नौकरी ज्वाइन कर ली और प्रसन्न परिजीवन दास को अपना गुरु मान लिया। प्रसन्न परिजीवन दास के साथ काम करते हुए harshad mehta ने स्टॉक मार्केट के हर पैंतरे सीखे और 1984 में खुद की Grow More Research and Asset Management नाम की कंपनी की शुरुआत की और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में बतौर ब्रोकर मेंबरशिप ली और यहां से शुरू हुआ स्टॉक मार्केट के उस बेताज बादशाह का सफर जिसे आगे चलकर स्टॉक मार्केट का राजा बन गया। पॉइंट नंबर वन, घोटाले की शुरुआत। असली खेल तब शुरू हुआ जब 1990 के दशक में harshad mehta की कंपनी में बड़े इन्वेस्टर पैसा लगाने लगे थे, मगर जिस वजह से harshad mehta का नाम स्टॉक मार्केट में छाया वो एसईसी यानी एसोसिएटेड सीमेंट कंपनी में उनका पैसा लगाना शुरू किया। harshad mehta के एसईसी के पैसा लगाने के बाद मानो एसईसी के भाग्य ही बदल गए, क्योंकि एसईसी का जो शेयर दो सौ रुपए का था उसकी कीमत कुछ ही समय में नौ हजार हो गई। उन्नीस सौ नब्बे तक आते आते harshad mehta का नाम हर बड़े अखबार, मैगजीन के कवर पेज पर आए दिन आने लगा। स्टॉक मार्केट में harshad mehta का नाम बड़े अदब से लिया जाने लगा। harshad mehta के पंद्रह हजार पांच सौ स्क्वायर फीट के सी फेंसिंग पेंट हाउस से लेकर लग्जूरियस गाड़ियों के शौक तक सबने उन्हें एक सेलिब्रिटी बना दिया था। ऐसा पहली बार हो रहा था कि कोई छोटा सा ब्रोकर लगातार इतना इन्वेस्ट कर रहा है और हर इन्वेस्टमेंट के साथ करोड़ों कमा रहा है। बस इसी सवाल ने harshad mehta के अच्छे दिनों को बुरे दिनों में तब्दील कर दिया। सवाल था कि आखिर harshad mehta इतना पैसा कहां से ला रहा है। उन्नीस सौ बानवे में harshad mehta के इस राज से टाइम्स ऑफ इंडिया की पत्रकार सुचेता दलाल ने इस राज का पर्दाफाश। बैंक से एक पंद्रह दिन का लोन लेता था और उसे स्टॉक मार्केट में लगा देता था। साथ ही पंद्रह दिन के भीतर वो बैंक को मुनाफे के साथ पैसा लौटा देता था, मगर कोई भी पंद्रह दिन के लिए लोन नहीं देता। मगर harshad mehta बैंक से पंद्रह दिन का लोन लेता था। harshad mehta एक बैंक से फेक बीआर बनावाता, जिसके बाद उसे दूसरे बैंक से भी आराम से पैसा मिल जाता था। हालांकि इसका खुलासा होने के बाद सभी बैंक ने उससे अपने पैसे वापस मांगने शुरू कर दिए। खुलासा होने के बाद मेहता के ऊपर संजवेंटर क्रिमिनल चार्ज लगाए गए और लगभग 600 सिविल केस फाइल हुए।
पॉइंट नंबर दो, आखिर कैसे करता था घोटाला? हालांकि इन सब के बावजूद harshad mehta का मन नहीं माना। वो अखबारों में एडवाइजरी कॉलम्स लिखने लगा कि आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करें आपको फायदा होगा, या इस कंपनी में ना करें इससे नुकसान होगा। बाद में पता चला कि मेहता सिर्फ उस कंपनी में पैसा लगाने की एडवाइस देता था जिसमें उसका खुद का पैसा लगा हुआ है। पॉइंट नंबर तीन, प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव पर लगाया घोटाले का आरोप। harshad mehta ने उन्नीस सौ तिरानवे में पूर्व प्रधानमंत्री और उस वक्त कांग्रेस के अध्यक्ष पीवी नरसिम्हा राव पर केस से बचाने के लिए एक करोड़ घूस लेने का आरोप लगाया था। हालांकि पर्याप्त सबूत न होने के कारण सरकार द्वारा इसे सिरे से खारिज कर दिया गया था। पॉइंट नंबर चार, रहस्यमय मौत। harshad mehta पर कई सारे केस चल रहे थे, मगर उसे मात्र एक केस में दोषी पाया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने उसे दोषी पाते हुए पांच साल की सजा और पच्चीस हजार रुपये का जुर्माना ठोका था। मेहता थाने जेल में बंद था। इकतीस दिसंबर दो हज़ार एक को देर रात उसे छाती में दर्द की शिकायत हुई और इसी दौरान जेलर को कई बार बोलने के बाद उसको हॉस्पिटल के लिए ले जाया गया, लेकिन रास्ते में ही इनकी मृत्यु हो गई। तो ये थी harshad mehta के जीवन से अंत तक की कहानी। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।